दोस्तों यहां पर देखिए मैं computer में Hindi type कर रहा हूँ इसी तरीके से आप computer में Hindi type कर सकते हो आपको English keyboard है उसके जरीए आपको Hindi keyboard का जरूरत नहीं है किसी भी software download करने का जरूरत नहीं है Windows 10, Windows 11 इसके अंदर by default यह feature है simply आपको setup करना है तो setup कि तरीके से करना है सबसे पहले computer के चाहिए यह here पर लोगो को क्लिक करना होगा यहां पर आपको दिखाइदेगा settings यह देखिए आप settings icon इसके उपर आप लोगो को क्लिक करना होगा settings के अंदर आने के बदेगा time and language के उपर क्लिक करना होगा and left side में यह जो बार है यहाँ पर आपको दिखाए देगा language language की उपर आप लोगो को क्लिक करना होगा and यहाँ पर आप देखिए add language करके एक section है simply किसी भी चीज़ पर आपको धियान नहीं देना है simply add language की उपर आप लोगो को क्लिक करना होगा यहां पर आपको जो language add करना है वो add कर सकते हूँ, सिर्फ Hindi नहीं, बिंगली, तामिल, तामिल, तेलिग, वो Arabic, जो भी language है, तो यहां पर हम लोग हिंडी करूँगा, तो ढोडने का जरूरा नहीं है, यह जो search बार है, यहां पर आप simple लिख देंगे हिंडी, तो यहां पर हिंड के उपर किलिक करेंगे, तो searching for language features, यहां पर language features के लिए, यह search होगा, यहां पर देखे, set as my windows display language, अगर अब इसको करते हो, तो आपका windows display language है, मतलब यह जो English लिख हुआ है, हे हैंडी में बता दे जाएगा, अगर आब वो चाहते हो, पूरा है हैंडी करना हो कर सकते हो, क्यू जोड़ा से pending show करने के बाद, आटमेटिकली यह download होने लगगा, आपका internet speed अच्छा का सा होना चाहिए, यह देखिए, initializing यहां पर दिखा रहा है, यह downloading हो रहा है, तो यह पूरा की पूरा download होने देते हैं, फिर आपको दिखा देते हैं, इसके बाद और भी काफी सारा process है, जो देखना हैं, तब जा के अप प्रोपर तरीके से हिंडी टाइप कर सकते हो, यहांपे आप देック सकते हो, यह download होने के बाद इस्टॉल भी हो चुका है, यहां पिंदी लिखभा है, simplyvens की पर आप लोग को इकलिक करना होगा, है यहांपेको। यहांपे देखा हाई गा, यहाँ पर आपको दिका ही हैndi phonetics यह लोग इनके यह फोर्म प्राइट के ओप लोग और होगा अब यहाँ पर देखिए गारे हैं अब आपको यहां पर आज़िए आब आपको जहां पर लिछए ना कह रही है कही ब्याபट लिखेंगे उसके विकल न youngestiche हंप backwards के अंदर हम लोग लिखेंगे या आप Microsoft Word, PowerPoint, किसी भी software के अंदर आप लिखना चाहते हैं उस software को सबसे पहला open कर लिजिए, उस software के उपर click का दीजिए, फिर right side में यहां पे आप देखिए English लिखा हुआ है, simply इसके उपर click का दीजिए यहां पे handy phonetic यह जो है, इसके उपर click कर दीजिए, अब आपको यहां पे click करना होगा और यहां पे जो भी आप लिखेंगे, जैसे कि यहां पे हम लोग लिखेंगे digital, यह digital आगा है, इसका साथ-साथ English option भी आ रहा है, जैसे कि आप देख सकते हूँ, यह आप लोगों ने digital लि इसके लिख सकते हो, जो भी आप लिखना चाहते हो, जैसे कि यहां पे हम लोग लिखेंगे subscribe, यह देख सकते हो, यह इस तरीके से आप लिख सकते हो, तो इसके अंदर कुछ गड़बड हुआ है, फिर आपको open करना होगा, यहां पे आप देखिए, यहां पे हम लोग और ल देख सकते हो, यह है काफी सारा option, यहां पे यह देखिए, यह है, इसके एक shortcut है, तो shortcut की जरीए आप यहां आप से change कर सकते हो, ठीक है, control and change करना होगा, यहां पे हिंडी phonetic की आप set करके रखिए, जब भी आप यहां पे लिखेंगे, यहां लोग ने लिख दिया, यहां पे आप लिखेंगे, तो आपको option दिखाए देगा, अगर आपको लगता है, यह गलत है, यह वाला गलत है, तो आप दूसरा choose कर लिजिए, तिसरा choose कर लिजिए, तो यहां पे एक, एक, दो, तीन चाल लिखा हो है, जो text आपको यहां पे लिखना है, simply अगर आपको तिन number वाला लिखाए देगा, तो इसी तरीके से basically आप computer के अंदर handy लिख साकते हो, या किसी भी language लिख साकते हो,